नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Dhauladhar Updates में। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेटेस्ट रिक्रूटमेंट लेके आया हूँ हिमाचल प्रदेश में जो निकाली गई है। तो हिमाचल प्रदेश की कौन सी सरकारी विभाग में ये 42 पोस्टें भरी जानी हैं और कौन सी क्लास की हैं और इसमें कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में पूरी जानकारी देंगे आपको और क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी है। तो वीडियो पर एंड तक बन रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पर हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर दें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की गवर्नमेंट रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन हमारे चैनल द्वारा मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, पूरी जानकारी आपको डिटेल में बताते हैं। तो दोस्तों, जो ये पोस्टें भरी जानी है ये government of Himachal Pradesh department of personnel secretariat administration service one में ये पोस्टें भरी जानी हैं। तो इसमें इन्होंने जो फोर्टी टू पोस्टें भरनी है। तो फोर्टी टू पोस्टें कौन सी भरी जाएंगी, तो उसमें फ्रेश कम चौकीदार कम माली की पोस्टें भरी जाएंगी ऑन डेली बेसिस के ऊपर और इसमें नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है फोर्टी टू भरी जाएंगी। तो कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बताते हैं। तो ये आप देखते हैं यहाँ पे, तो इसमें जनरल कैटेगरी की उन्नीस पोस्टें भरी जाएंगी, एस सी यू आर की नौ, एस टी की एक, O B C you are की सात, E W S U R की चार, बी पी एल अंत्योदय की एक जो कि एस सी की होगी और B P L O B C की एक, टोटल फोर्टी टू पोस्टें भरी जाएंगी। और ये जो पोस्ट रहेगी क्लासिफिकेशन ऑफ पोस्ट, तो इसमें क्लास फोर की नॉन गैजेटेड पोस्टें होंगी और जो आपको पे स्केल दिया जाएगा यानी कि जो सैलरी दी जाएगी डेली वेजेस, तो वो आपको गवर्नमेंट इंस्ट्रक्शन के हिसाब से दी जाएगी। और ये जो लोकेशन रहेगी जॉब की वो एचपी सेक्रेटरीट में ही रहेगी जॉब। तो एज लिमिट अठारह से पैंतालीस साल इन्होंने बताई हुई है। क्वालिफिकेशन टेंथ इसमें इन्होंने मांगी है और डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन आपको नॉलेज होनी चाहिए हिमाचल प्रदेश की। और इसमें कोई जेंडर बार इन्होंने नहीं रखी है, मेल फीमेल दोनों भर सकते हैं। और इसेंशियल रिक्वायरमेंट फॉर रिक्रूटमेंट के लिए आर एंड पी रूल आपको पता होना चाहिए कि आर एंड पी रूल क्या है। जो हिमाचल प्रदेश में रहने वाले हैं, बोनाफाइड हैं, उनके लिए कोई जो है आर एंड पी रूल की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वो तो हिमाचल प्रदेश में जो भी पोस्टें निकलती हैं वो भर सकते हैं। तो आगे जो सिलेक्शन क्राइटेरिया रहेगा, सिलेक्शन क्राइटेरिया इसमें हंड्रेड मार्क्स का रहेगा। तो हंड्रेड मार्क्स में से ये मेरिट बनाएंगे आपकी। तो इसमें एटी फाइव मार्क्स जो रहेंगे वो आपके जो टेंथ में जितने आपने परसेंट जो है ऑब्टेन किए होंगे उस हिसाब से आपको दिए जाएंगे मार्क्स। तो इसमें कोई भी एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं होगा और पंद्रह मार्क्स की इवेल्यूशन रहेगी जो आप सभी को पता होगा तो कौन कौन सी है। तो अगर आपको नहीं पता है तो आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं, यहाँ पे मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बता देता हूँ। तो पंद्रह मार्क्स की इवेल्यूशन रहेगी और एटी फाइव मार्क्स जो हैं वो merit of minimum education qualification के हिसाब से दिए जाएंगे। और यहाँ पे इन्होंने आर एन पी रूल बता रखा है, यानी कि आपको किस प्रकार से मार्क्स दिए जाएंगे टेंथ के बेस पर। तो अगर यहाँ पे एग्जाम्पल दिए हुए हैं, अगर आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स हैं टेंथ में तो आपको फोर्टी टू पॉइंट फाइव मार्क्स मिलेंगे एट्टी फाइव मार्क्स में से, और पंद्रह मार्क्स की जो इवेल्यूशन होगी इसमें जो आपके सर्टिफिकेट होंगे उस हिसाब से दिए जाएंगे। तो जो आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है वो आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना है। एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपको इस वेबसाइट में जाकर मिल जाएगा, Himachal dot nic dot in, इस वेबसाइट में जाकर आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। और एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपको ऑफलाइन भरना है, उसके साथ आपको जो डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे क्वालिफिकेशन और जो इवेल्यूशन होगी पंद्रह मार्क्स की, जो जो आपके पास डॉक्यूमेंट होंगे उनकी जो आपको फ़ोटोकॉपी है वो आपको साथ में भेजनी होगी एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। और एप्लीकेशन फॉर्म आपको इस एड्रेस में भेजना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं under secretary to the government of Himachal Pradesh, room number three zero seven, Armsdale building, HP secretariat, Shimla seventeen one zero zero two. और लास्ट डेट जो रहेगी वो छः पाँच दो हज़ार इक्कीस रहेगी नॉन ट्राइबल एरियाज़ के लिए, और जो ट्राइबल एरियाज़ हैं उनके लिए पंद्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस रहेगी। और जो vacancy will be filled by immediate vacancy इन्होंने फिल करनी है। और date and time of documentation and designation and address of the person to whom applicant should report, उसके लिए आपको इंटीमेट कर दिया जाएगा कैंडिडेट बाय द डिपार्टमेंट की तरफ से। और एप्लीकेशन जो फॉर्म होगा वो इस प्रकार से होगा जो आपको डाउनलोड करना है। तो इसमें आपको सेल्फ अटेस्टेड कलर्ड फोटोग्राफ लगानी होगी और अपनी पर्सनल डिटेल आपको यहाँ पे भरनी है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन। और नीचे आपको इन्होंने बता रखा है यहाँ पे कि जो आपको self attested photocopy of education certificate to be attached करनी होगी, तो आपको सेल्फ अटेस्टेड कर कर ही अटैच करनी है, साथ में जो आपको भेजनी है इन्वेल्प में डालकर। और इसमें जो भी आपके सर्टिफिकेट है वो आपको येस नो यहाँ पर कर देना है, नीचे सिग्नेचर करने हैं आपने और यहाँ पे डेट आपको लिखनी है। और यहाँ पे प्लेस इन्होंने लिखा हुआ है शिमला। तो एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपको डाउनलोड करने होंगे वेबसाइट से, Himachal dot nic dot in की वेबसाइट से मिल। तो दोस्तों ये थी आज की लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की रिक्रूटमेंट की अपडेट जो मैंने आपको बताई कि हिमाचल प्रदेश के जो सेक्रेटरीट एडमिनिस्ट्रेशन सरकारी विभाग है तो उसमें ये पोस्टें भरी जाएंगी क्लास फोर की। तो I hope आपको पूरी जानकारी सही से मिल गई है। तो चैनल को SUBSCRIBE कर दें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन तक ये वीडियो पहुंच सके जो हिमाचल प्रदेश में 42 पोस्टें निकाली गई हैं। क्योंकि आप सभी को पता है कि कोरोना के कारण बहुत ही कम पोस्टें जो है निकाली जा रही हैं। तो जो भी पोस्टें निकाली जा रही हैं, जो कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं वो ज़रूर भरें। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नई अपडेट के साथ, नई रिक्रूटमेंट के साथ। जय हिंद, जय हिमाचल।